कि आज हम बनाएंगे सूजी का अलबा और इसको बनानेThis रिए हम इन चीजों की ज़ारूत है मैं चाहिए अधिकतोरी देसी गी अधिकतोरी सूझी अधिकतोरी चीनी या शकर और दो कटोरी पानδα yet तो कड़ाई में डालते हैं देसी घी ग्यास को रखते हैं फुल पे और घी को गरम होने देते हैं डालते हैं इसमें सूजी और इसको अपने रोस्ट करना है जब तक यह गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती है लगातार इसको स्टर करते रहेंगे जब सूजी भून जाएगी तो इसकी खुशबू भी आनी शुरू हो जाएगी और आपको पता लग जाएगा कि यह तैयार हो चुका है ग्यास मीडियम पर रखेंगे और लगातार स्टर करते रहेंगे स्टर करने से सूजी नीचे नहीं लगेगी और हर तरफ से यह बराबर इवनली रोस्तो जाएगी गैस को आप कम जादा भी कर सकते हैं जब सूजी हमारे भून जाएगी इसमें हम पानी और चीनी डाल देंगे तो सूजी हमारे भून चुकी है गुल्डन ब्राउन हो चुक और हीट को हम अब कर देंगे फुल पर आई पर और इसको लगातार स्टर करना है जब तक सारा पानी सूख नहीं जाता और हल्वा घी नहीं छोड़ देता तो आप देख रहे हैं कि पानी काफी हद तक सूख गया लेकिन फिर भी अभी पानी है इसमें और एक बार पानी सूख जाएगा तो इसमें घी छोड़ देगा फिरहाल यह हल्वा है चिपकराय साइट पर एक बार घी निकल जाएगा और यह सारा इकठा मूब करना शुरू करेंगे तो हल्वे को लगातार स्टर करते रहना है और जैसे जैसे आप इसको स्टर करेंगे आप दिखेंगे कि यह कड़ाई की साइट्स को छोड़ना शुरू कर देगा कि घीस में से निकलना शुरू हो जाएगा और यह एक लंप एक मास की तरह इकठा भूमना शुरू हो जाएगा जैसे कि अब हो चुका है तो हमारा हल्वा जो है वो अब तैयार हो चुका है बिल्कुल रेडी है गास को हम करेंगे बंद और इसको ट्रांसफर करेंगे एक सरीन बोल में तो यह रही आज की डेश सूज की का हल्वा इसको गार्निश करेंगे किशमिश और कटे हुए बादाम के साथ में इससे जरूर बनाएं अपना फीड़बैक दें हमारी इस वीडियो को शेयर भी करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें शिगर मिलेंगे एक नई रेसिपी एक नई डिश के साथ में थै